कोरोना के संक्रमन को रोकने के लिए इस वक्त पूरी दुनिया के डॉक्टर्स और विज्ञानिक दिन रात मेनत कर रहे हैं कोई वैक्सिन बनाने में लगा है तो कोई संक्रमन को रोकने के लिए डिवाइस बना रहा है लेकिन कोरोना रुकने का नाम नहीं ले रहा है फिलहाल संक्रमन से बचने के लिए सैनिटाइजर, साबुन से हाथ दोना और सोसियल डिस्टैंसिंग जैसे तरीके कारगर हो रहे है इसी कड़ी में विज्ञानिकों ने एक डिजिटल सैनिटाइजर तयार किया है जिसे लेकर दावा है कि स्मार्टफोन की फ्लेश लाइट से कोरोना जैसा वाइरस और बैक्टिरिया मारे जा सकते हैं आईए जानते हैं इस डिजिटल सैनिटाइजर के बारे में विस्तार से इस काईज डिवाइस का नाम UVLAN है जिसे दक्सिन कोरिया की एक कमपनी UVLAN ने तयार किया है इस डिवाइस की मदद से स्मार्टफोन की फ्लेश लाइट के जरिए बैक्टिरिया को मारने का दावा है यह device phone की flash light को ultraviolet light में बदल देती है बता देगी शुक्ष्म virus को मारने के लिए ultraviolet का इस्तिमाल होता है इस device में एक clip है जिसकी मदद से इसे phone के पीछे flash light पर लगाना होगा इसके बाद flash light को on करके किसी सतह पर 10 सेकंड के लिए focus करना होगा इस device को फिलहाल बाजार में पेश नहीं किया गया है लेकिन इसकी launching जल्द ही होने वाली है UVLAN की कीमत 25 डॉलर्स यानि करीब 1887 रुपए होगी हाला कि विश्व स्वास संगठन ने कहा है कि ultraviolet light से तो अच्छा रोग हो सकता है और आखे खराब हो सकती है लेकिन 207 से 222 नैनो मिटर वेवलेट की ultraviolet light से कोई नुपसान नहीं है UVLAN को लेकर कमपनी का दावा है कि यह device 100 फिजदी वाइरस मारने में सक्षम है कमपनी ने यह भी कहा है कि UVLAN क्लीनिकल प्रमानित है और यह परिक्षण में सफल हुआ है यह प्रती दिन 50 बार हातों को वाइरस मुक्त कर सकता है इसलिए device का इस्तिमाल किसी भी smartphone से हो सकता है धन्यवाद